हेलो फ्रेंड्स, तो आज चलिए बनाते गेहूँ के आटे से खस्ता क्रिस्पी और मटर की कचौरी एकदम फूली फूली मार्केट के जैसे। और चलिए बनाते हैं, आप इसे चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो सर्दियों का मौसम है, ज़रूर बनाएं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक कटोरी गेहूं का आटा लेंगे। आप गेहूं के आधा आटा भी ले सकते हैं, आधा मैदा भी ले सकते हैं, दोनों मिक्स भी कर सकते हैं या फिर गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं। साथ में नमक ऐड कर देंगे। इसी के साथ यहाँ पे मोवन के लिए हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। तो मोवन हमने इसमें चार चम्मच ऐड किया है। तो इस बात का ध्यान रखिए कि हमें इसमें मोवन बहुत अच्छे से देना है। फिर उसके बाद यहाँ पे बढ़िया से हाथ से रफ करते हुए इस तरह से दोनों हाथ से बढ़िया से मिक्स करेंगे, तभी जो हमारा कचौरी है खस्ता क्रिस्पी बन के रेडी होगा। तो आटा बहुत अच्छे से लगा होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखेंगे। तो ये देखिए मोहन हमने बहुत अच्छे से दिया है जब हमने। तो अब चलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें सख्त डो तैयार करना है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, हमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे। आटा मेन है, आटा अच्छे से गूँथा रहेगा तभी जो हमारी कचौड़ी है परफेक्ट बनेगी। तो इस बात का ध्यान रखेंगे। तो ये लीजिए आटा हमने गूँथ लिया है। अब क्या होता है, मेन टास्क जो होता है कि जो हमारा आटा है वो लचीला नहीं, ये देखिए इस तरह से है। तो इसे हमें करीब 10 से 15 मिनट तक बाकायदे अच्छे से मसल मसल के गूँथना है। ये देखिए इस तरह से एकदम सॉफ्ट डो हमें करना है। तो आटा को इस बात का ध्यान रखिएगा कि आटा हमें बहुत अच्छे से लगाना है। तो देखिए डो हमारा रेडी हो गया। अब इसे रख देते हैं सेट होने के लिए। चलिए दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो ढककर रख देंगे। यहाँ पे हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ाई, उसमें डाला है मस्टर्ड ऑयल। ऑयल आप कोई भी ले सकते हैं जो आप खाते हैं। वहाँ पे एक टेबल स्पून भर के हम जीरा ऐड कर देंगे। जीरा अच्छे से क्रैंकल हो जाए तो यहाँ पे हम ऐड कर देंगे लहसुन। लहसुन ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिए या स्किप भी कर सकते हैं। साथ में यहाँ एक हरी मिर्च हमने डाल दिया है। सारी चीज़ों को डाल के मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ यहाँ पे हमने बारीक चॉप करके अदरक ऐड कर दिया है। सारे मसाले को बढ़िया से भून लेंगे। फिर उसके बाद हमने मटर को छील करके ले लिया है, साबुत मटर। हम इस तरह से बढ़िया से भून लेंगे। तो सारे मटर हमने ऐड कर दिया है। क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा फैमिली के हिसाब से रख सकते हैं। फिर यहाँ पे यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे हमने यहाँ पे ऐड कर दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। फिर इसी के साथ यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे आधी चौथाई चम्मच। इसी के साथ एक चम्मच हम डाल देंगे धनिया पाउडर। यहाँ पे हमने ये मसाला बना करके रेडी किया है, स्पेशल मसाला है। और धनिया और यहाँ पे लाल मिर्च को हमने कूट करके ले लिया है। तो भुनी हुई धनिया लाल मिर्च है। साथ में आमचूर पाउडर ऐड कर देंगे और लाल मिर्च पाउडर। सारे मसाले को डाल करके हमें बढ़िया से मिक्स करना है, यानी कि बढ़िया से भून लेना है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मटर को भूनना है। तो देखिए मटर हमारा भुन गया है तो इसे लिड लगाकर एक मिनट तक कुक करना है। बहुत जल्दी कुक हो जाता है, बहुत जल्दी। अब यहाँ पे हमने धनिया पत्ती ऐड कर दिया है। आप चाहें तो इसका क्या करें, पहले ही आ, मटर को पीस सकते हैं, जैसे हमने मोना बनाते हैं उस तरह से स्टफिंग बना सकते हैं। तो देखिए हमारा बढ़िया से मटर भुन गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये हमारा बढ़िया से ठंडा हो जाएगा मसाला मटर, तो हम क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे, ऑन ऑफ करके इसे हमें पीसना है। तो इस बात का ध्यान रखेंगे, ऑन ऑफ करके ही पीसेंगे तो ये बढ़िया से पीस जाता है। ये देखिए अब इसे हम इसी प्लेट में पलट लेंगे क्योंकि थोड़े से मसालेदार है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके छोटे-छोटे लड्डुआ बना लेंगे। ये देखिए ऐसे हमें सारा बना करके रेडी कर लेना है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा। और यहाँ पे हमने लड्डुआ बना लिया है। अब चलिए आटे की तरफ चलते हैं। तो आटा भी हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो आटे पे हमें इस तरह से लोइयाँ लेनी है और सारी लोइयाँ बना लेनी है। अब क्या करेंगे, इस तरह से कचौरी के शेप में फैलाते हुए अंगूठे से इस तरह से फैलाएंगे, क्योंकि आटा जो है थोड़ा सा सख्त है। तो यहाँ पे एक लोई उठाएंगे, इसमें फिल कर देंगे। तो ये देखिए जैसे जैसे मेरा हाथ चला रही हूँ, बस आपको भी ऐसे ही हाथ चलाना है, बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और ना ही खुलेंगे। तो ये देखिए हमने इस तरह से बढ़िया से कवर कर दिया। अब क्या करेंगे, इस तरह से हाथ के हथेली से दबाते हुए बढ़िया सी कचौड़ियाँ हमें बना लेनी है। आप चाहे तो बेल भी सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे बेला नहीं है। तो ऐसे हमें सारे बना लेना है। तो I hope आप समझ गए होंगे। तो पहले हमें अंगूठे के हेल्प से इसे फैला लेना है, फिर एक लोइया उठा करके, एक लड्डू उठा करके इस तरह से रख देना है, फिर कवर कर देंगे। ये देखिए जैसे जैसे हाथ हम चला रहे हैं, बस वैसे ही आपको हाथ चलाना है। तो लीजिए बन गया। अब चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऑयल को बिल्कुल गर्म नहीं रखेंगे, हमें ठंडे ऑयल में इसे सारे जितने आ सकेंगे उतनी कचौरियों को ऐड कर देना है। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम में हमें इसे सात से आठ मिनट तक कुक करना है। तो जब बढ़िया से कुक हो जाएगा तो हम इसे अलट पलट लेंगे। तो ये देखिए फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। तो इस तरह से अलट पलट के हम इसे कुक करेंगे। तो देखिए फिर ये फूलने लगती हैं। जब अच्छे से दोनों साइड से कुक हो जाती हैं, पक जाता है, तो बढ़िया से फूलने लगती है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि हमें लो ही फ्लेम रखना है। हाई फ्लेम रखेंगे तो ऊपर से कुक हो जाएगा, अंदर से कच्चा रहेगा, स्वाद अच्छा नहीं आएगा। एकदम मार्केट के जैसे एकदम फूले फूले हमारी कचौरियाँ बनके रेडी हो गई हैं। तो इसे हम और कुक कर लेंगे।
इसका कलर थोड़ा सा डार्क हो जाए तब तक हमें कुक करना है। तो ये लीजिए, इसे बढ़िया से हल्के फ्लेम में मतलब हल्के हाथों से अलटते पलटते ब्राउन होने तक कुक करना है। ये देखिए कितनी फूली फूली बन के रेडी हो गई हैं। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो ऐसे हमें सारे फ्राई कर लेना है। तो देखिए हमने ऐसे ही सारे निकाल करके रेडी कर लिया है। तो ऐसे बचे हुए भी दूसरा बैच भी हम फ्राई कर लेंगे। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। तो आपको ये देख के मुंह में आ रहा होगा ना पानी, परफेक्ट बन के रेडी हुआ है। तो आप भी सर्दियों में खस्ता कचौरी बना करके घर में एंजॉय करें, मार्केट से भी बढ़िया स्वाद आएगा। आप इसे हरी मिर्च के साथ इस तरह से गार्निश कर लें या फिर हरी मिर्च के साथ खाएं या फिर आप कोई चटनी के भी साथ खा सकते हैं। एज ए टिक आप चाय, गर्मा गर्म चाय के साथ इसे एंजॉय करें, इसका स्वाद अमेजिंग है। तो एक मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितना खस्ता बना हुआ है गेहूं के आटे से, ना किसी मैदे का हमने यूज़ किया है। ये मैंने एक, एक आपको तोड़ के दिखा दे रही हूँ, थोड़ा सा गर्म है। तो ये देखिए कितना बढ़िया स्टफिंग इसमें फील हुआ है और कितना अच्छा बन के रेडी हुआ है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी, लाइक से सब्सक्राइब my channel. Har Har Mahadev.